अच्छा जी तो पिछले लेसन के अंदर हमने बात करीती है किस तरीगी से multiple platforms पे आपको as a content creator exist करना चाहिए और मेनत करनी चाहिए अब हम बात कर लेते हैं कि investment और advertisement में आपको किस तरीगी से पैसा लगाना चाहिए देखें मैं एक business student हूँ, मैंने business पढ़ा है अल्दो मेरा अब जो काम हो गया है वो creative field से बहुत जादा सलिक हो गया है मगर primarily मैं एक business student हूँ और मेरा background business का है तो मैं जब भी YouTube को या content creation को देखता हूँ तो मैं हमेश उसको एक business की तरह देखता हूँ आपकी service है या आपका good है बहुत सारे लोग अपने content को promote as such नहीं करते मैं इस चीज़ के बहुत ज़्यादा खिलाफ हूँ मैं बहुत ज़्यादा पुछ करता हूँ कि आपको अपने content को promote करना चाहिए और जो आप ऐसे कमाते हैं अपने channel से वो आपको वापस अपनी advertisement में उसके एक certain percentage लगाना चाहिए अब इसकी example मैं आपको देता हूँ कि हमने अपना पहला channel Bros. Meet the World के नाम से जब start किया तीन साल साड़े तीन साल पहले तो obviously मेरा background उस वक मैं digital agencies के अंदर काम कर चुका था digital media के अंदर बहुत काम कर चुका था तो Facebook advertisement होती है अक्सर आपने देखा होगा sponsored posts होती है और Facebook पे boosted posts आपको नदर आ रही होती है यह Facebook आपको बड़ा एक अच्छा option देता है वो Instagram पर भी आपके पास आगी है कि आप you know promote कर सकते है अपती चीज़ों को Google Ads हैं जो आप YouTube के अपर promote कर सकते हैं खेर उसकी details में मैं नहीं जाओंगा but what I'm trying to say is के utilize those tools हमने जब initially अपना channel start किया तो obviously हमें YouTube का तो खोगए खास पता नहीं था फेस्बुक में हम बहुच चीते थे तो हमने दबा के फेस्बुक के अंदर advertisement करी हमारा महीने का उस वक budget जो था फेस्बुक का वो at least 25-30,000 रुपे था हम 25-30,000 रुपे हर महीने बिला नागा फेस्बुक के उपर invest करते थे अपनी videos को boost करते थे अपनी posts को promote करते थे obviously 30,000 रुपे हम afford कर सकते थे आप 1,000 रुपे से भी शुरू कर सकते हैं आप 2,000 रुपे से भी शुरू कर सकते हैं इसमें कोई रूल नहीं है obviously जितना गुड़ दालेंगे उतरा मीठ है हमने जब start किया था था आपके पास वो आले लोग भी आ जाते हैं जो डिरिक लिए आपकी वीडियोस प्रॉड़ी नहीं देख पाएंगे एक पॉइंट आपका आता है जब आपको वो अड़टिस्मेंट के अंदर इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं बढ़ती because then you're already established हमारे लाइफ साइकल के अंदर भी चैनल के यही आया हमने एक साल तक प्रमोशन दबा के करी उसके बाद जब हमें वीडिशिप आना शुरू हो गई लोगों नहीं जान लिया हमें स्पॉंसर्शिस मिलना शुरू हो गई गई भी चैनल के अंदर लगाना शुरू कर दिया हमें अपनी प्रड़क्षन जो के पैसे लगाना शुरू कर दियाए तके बेदर से बेतर कौंटेंट लोगों को मिल सके यह भी चीज मैं आपको जूर बोलना चाहँआ कि देखें जो भी आप पैसे कमाते हैं YouTube से, उसका certain percentage अपने channel के अंदर जरूर लगाईएगा, आपने equipment को बेतर करें, जिस तरह हमने बात करी थी कि युनो, basic तरीके से अगर खिड़कियों के सामने बैट के आप record करें, और आपने पैसे कमा लिए तो आप फिर lights में invest करें, अगर आपके पास camera अच्छा नहीं था, और eventually आपके पास पैसे आना शुरू हो गएं, तो आप camera में invest करें, soundproofing में invest करें, बेतर gadgets के अंदर इंवेस्ट करें, फिर इसी के साथ-साथ एक जो बहुत जरूरी चीज़े है channels के उपर वो होती है giveaways, और उसके अंदर आपकी audience engagement बहुत जादा ह ले दिया, तो ये चीज़े बहुत जादा जरूरी है, इसके अंदर invest करना बहुत जादा जरूरी है, उसके इलावा बहुत सारी वीडियो ऐसी होती है, इसके अंदर आपको personally बड़े पैसे लगाने होते हैं, और obviously ये content types के उपर भी depend करता है, जिस तरह मेरे दोनों चैनल ज लग सकते हैं उस पूरी वीडियो को शूट करने के अंदर इसी तरीके से अगर मैं किसी वीडियो के अंदर कोई कपड़े दिखा रहा हूं किसी market में जाके तो 15-20,000 पर के अगर मैंने कपड़े ले लिए, तो वो जाहर है, वो किसी ने मुझे बोला नहीं था, और हो सकता ह वो वीडियो स्पॉंसर्ड भी ना हो, तो वो पैसे मेरी जेब से लगें, बट यह मेरी investment है, यह मेरी advertisement की investment है, क्योंकि जब यह मैं पैसे लगाऊंगा, उसके बाद वो वीडियो बनेगी, वो वीडियो चलेगी, उस वीडियो को देखके और बहुत सारे लोग आएंगे, उ और वो एवेंचली आपका पैसा जो है, रिकावर हो जाता है, तो इस पूरे सेटप के अंदर आपको यह समझना जुरूरी है, कि जो भी आप ऐसे कमाते हैं, अपनी जेब के अंदर दाल के घर में जाके जो है, वो दिवार के अंदर नहीं दालें, make sure that you invest some percentage of it back into your channel, क्योंक कॉंपिटिशन बहुत जादा स्ट्रॉंग है, और अच्छे से अच्छा वंदा यूट्यूब के अपर आप आना शुरू होगी है, कुछ लोग के पास, जाहर है एक इनिक्वालिटी हैं, बहुत जादा पैसा होता है, और वो बहुत जादा प्रड़क्शन के अंदर इंव झाले